नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल bsa tricky classes में। दोस्तों आज के आप लोग के इस क्लास में आज हम RRB NTPC group D का पिछले साल का रीजनिंग का पूरा पेपर सॉल्व करेंगे, जिसका सेवेंथ का ए पार्ट है। और मैंने इसके दोस्तों आपको बता दें मैथ्स और जो आप लोग का सामान्य जागरूकता का पेपर होता है वो कंप्लीट करा दिया है। तो हमारा इस सेशन में जो है, जैसा कि उस पेपर से आप लोग का रीजनिंग का सेट बचा हुआ है, तो रीजनिंग के आज हम इस पेपर में सारे क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। 2019 में बात करें तो पैटर्न ऐसा ही रहेगा, क्वेश्चन का लेवल कुछ इस टाइप से ही रहने वाला है, बस थोड़ा सा लेवल जो है और इंक्रीज हो जाएगा, इससे कम तो नहीं जाना है, आप लोग ये मानकर चलिए। दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आते है इसको लाइक किया कीजिए और ज़्यादातर शेयर कीजिए। इसी तरीके से आप सभी लोग जो है सपोर्ट करते रहिए, ज़्यादातर शेयर कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स के साथ। 30 सेकंड मुझे नहीं लगता कि आप लोग के पास होंगे, आप लोग के पास 30 सेकंड तो ज़रूर होंगे वीडियो को शेयर करने के लिए, ठीक है। अगर आप लोग इस तरह के सपोर्ट करते रहेंगे और आप लोग का रिस्पॉन्स अच्छा रहेगा तो हम लोग एक एक पेपर को आप लोग के साथ सॉल्व करेंगे, मैथ्स अलग सॉल्व करवाएंगे, आप लोग को रीजनिंग अलग सॉल्व कराएंगे, ठीक है। और आप लोग को सामान्य जागरूकता जो पेपर है वो भी अलग सॉल्व कराएंगे। और साथ ही मैं आप लोग के लिए साइंस की भी क्लास अलग से प्रोवाइड करा रहा हूँ। करंट अफेयर की भी डेली मॉर्निंग में आप लोग की सिक्स ओ क्लॉक यानी कि सुबह सुबह छः बजे आप लोग की करंट अफेयर भी अगर आप लोग दस बारह मिनट अगर करंट अफेयर पे भी देंगे तो एक तरीके से आप लोग की जो न्यू वर्जन की करंट अफेयर है वो आप लोग उसमें भी अपडेट होते चले जाएंगे और वो भी आप लोग की प्रिपेयर होती चली जाएगी। तो बस आप लोग इसी तरीके से रेस्पॉन्स अच्छा कीजिए, पढ़ाई कीजिए, स्टडी करते रहिए और बेटर कीजिए। कोई भी टॉपिक क्लियर नहीं हमारे साथ शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज के अपने इस क्लास को। आइए देखते हैं हमारे आज के रीजनिंग का सबसे पहला क्वेश्चन कितने नंबर पे, तो आइए जानते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो पेपर है ये एक स्टूडेंट की तरफ से आप लोगों में से आया है। अगर आप लोग के पास भी कोई प्रीवियस ईयर का पेपर है सॉल्व कर आप लोग जो है सेंड कर सकते हैं हमारे व्हाट्सअप ग्रुप। व्हाट्सअप नंबर हमारा है nine eight eight nine five five eight nine seven four, ठीक है। ये व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग इस नंबर पर जो है सेंड कर सकते हैं। यदि आप लोग के पास RRB NTPC या फिर ग्रुप डी का प्रीवियस ईयर का पेपर है तो आप लोग इस नंबर पर सेंड कर सकते हैं। उसका सॉल्यूशन भी आप लोग को नेक्स्ट टाइम वीडियो में या फिर इससे अगले पार्ट में मिल ही जाएगा। तो फिलहाल इसका मैंने जीएस का सेक्शन करा दिया था, जनरल अवेयरनेस करा दिया, मैथ्स भी कंप्लीट करा दिया इस पेपर से। और हमारा जो रीजनिंग का पार्ट रह गया वो आज के इस पेपर हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। फिलहाल जितने क्वेश्चन हो जाएंगे तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर सीधे एट नंबर पर है। तो एट नंबर पे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, देखिए क्या दिया गया है। निम्नलिखित तालिका ओलंपिक में पिछले पाँच वर्षों के दौरान देशों में देशों द्वारा जीते गए पदकों की संख्या जो है दर्शाती है। तो आपको यहाँ पर ये बता रहा है कि 2014 में किस देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं। दोस्तों 2014 का ब्लॉक ये है। एक्स देश ने चार पदक जीते हैं, इसने तीन पदक जीते हैं, जेड ने एक पदक जीता और टी ने जो है नौ पदक जीते हैं। तो सबसे ज़्यादा पदक जो है किसने हासिल किए हैं, ये किए हैं टी ने, इसलिए इसका आंसर टी होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था पहला। इसके बाद देखते हैं यहाँ पर फोर्टी नंबर पे अगला क्वेश्चन आप लोगों को क्या दे रखा है।
अब आपको बताना है नीचे दिए गए विकल्पों में से थिंक की पार्श्व दर्पण प्रकृति जो छवि है वो कैसी मतलब कि प्रतिबिंब कैसे बनेगा। जैसे कि आपसे कह दिया गया कि एक थिंक लिखा है टी एच आई एन के और यहाँ पर एक दर्पण लगा, दर्पण समझते हैं ना, शीशा। अगर दोस्तों मान लीजिए यहाँ पर एक शीशा लगा हुआ है, ये एक समतल दर्पण लगा है, तो थिंक कैसे लिखा है? अब जैसे के लिखा है, अब शीशे के दोस्तों शीशे पे कैसे दिखेगा, शीशे पे के आप लोग का कैसे लिखा दिखेगा, ऐसा लिखा दिखेगा के, ठीक है। जैसे कि अगर आप लोग का लिखा है टी एच आई एन के, शीशा लगा दिया तो इधर भी दोस्तों क्या होगा आप लोग का के एन आप लोग का इधर से ऐसे जा रहा है, इधर से ऐसे चल रहा है, यहाँ पर दोस्तों आप लोग का कैसे चलना चाहिए, ये आप लोग का ऐसे चलेगा यहाँ से, ठीक है, ये एन इस टाइप से आएगा। तो यहाँ पर देखिए कहाँ पर इस टाइप से लिखा है, पहले के है फिर उल्टा एन है। तो मैं जूम करके दिखाता हूँ, आप लोग देख पा रहे होंगे कौन सा वाला ऐसे लिखा है। सबसे ज़्यादा शुरुआत के से होनी चाहिए, वो उल्टे के से। तो उल्टे के से शुरुआत एक तो आप लोग की यहाँ हो रही है, एक तो यहाँ हो रही है। अब लेकिन यहाँ पर एन भी उल्टा है, लेकिन यहाँ पर एन सीधा है, तो ये तो हो गया गलत, ये होगा आपका सही। तो बिल्कुल बी वाला ऑप्शन आप लोग का करेक्ट होने वाला है, तो इसके अकॉर्डिंग आप लोग का आंसर भी बी वाला आएगा, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, सीधे चलते हैं सिक्सटी नंबर पर। सिक्सटी नंबर पर अगला क्वेश्चन आपको देखिए क्या रखा है, कौन सी उत्तर आकृति प्रश्नवाचक चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगी, कौन सी आएगी। अब देखिए मैं आपको पहचान बताता हूँ कैसे पहचानेंगे कौन सा सही है इसमें। अब देखिए दोस्तों ये जो आप लोग का है, यहाँ पर दोस्तों कहाँ पर आ गया, एक ब्लॉक नीचे आ गया, समझते रहेगा। ये अगर मैंने शुरुआत की तो ये एक ब्लॉक नीचे आ गया। इसको देखिए दोस्तों क्या है हमारा, ये भी है, ये एक ब्लॉक और आगे बढ़ गया, यहाँ था आपका यहाँ से आ गया। लेकिन आप लोग ये समझिए कि पहले ट्रायंगल ये आपका ऐसे था, इसके लाइन आप लोग की जो थी इधर थी, अगली बार दोस्तों ट्रायंगल क्या हो गया, ऐसे था, इसकी लाइन आप लोग की इधर आ गई। समझ पा रहे हैं, बिल्कुल सेम वही चीज़ समझिए। ये लाइन अगर आप लोग की ऐसे जा रही है तो इस वाले ट्रायंगल में ये लाइन आप लोग की कैसे आ गई, लाइन ये ऐसे आ गई। अच्छा अगला स्टेप देखिए, ये जो प्लस और माइनस दे रखा था यहाँ पर दोस्तों, ये स्टेप एक स्टेप ऊपर बढ़ गया, यहाँ पर क्या आ गया, प्लस माइनस प्लस आ गया, तीन चीज़ें आ गई, ठीक है। और ये जो आप लोग का उल्टा एफ और सीधा एफ है, ये आप लोग का यहाँ पर आ गया, उल्टा एफ सीधा एफ कैसे आ गया, ये आप लोग का ऐसे आ गया। एफ अपनी जगह पे ही है, लेकिन ये वाला एफ उल्टा होकर जरूर पास में आ गया। अब सेम दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे कि अब आपको पता है यहाँ पर क्या है, ये जो है ये ट्रायंगल, ये आपको पता है इसी स्टेप पर आएगा, यानी कि ट्रायंगल अगली बार में ऐसा बनेगा, ट्रायंगल बनेगा, और ये जो लाइनें आप लोग की ऐसे ऐसे जा रही हैं, अगली बार दोस्तों ये लाइनें कैसे कैसे कैसी हो जाएंगी, ये लाइनें आप लोग की ऐसे हो जाएंगी। बस अब आपको पहचानना इनमें से कौन सा फिगर होगा, ए बी सी या फिर डी। और ये जो है आप लोग का ऊपर पहुंच जाएगा। तो देखिए ऊपर आप लोग का एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है। और स्टेप देखिए, नेक्स्ट स्टेप देखिए, ये जो प्लस माइनस है ये आप लोग का यहाँ पर आ जाएगा, जबकि आएगा क्या, प्लस माइनस प्लस आएगा। तो प्लस माइनस प्लस आप लोग का यहाँ कहाँ पर है, यहाँ पर है या फिर यहाँ पर है। दोस्तों आप लोगों ने देख लिया सी वाले ऑप्शन में ही आप लोग का दिया गया है प्लस माइनस प्लस, इसलिए इसका राइट आंसर आप लोग का क्या होगा, ये आप लोग का सी वाला हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन सीधे है 19 नंबर पर, तो आइए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या देखा, विकल्पों का उपयोग करके श्रृंखला को पूरा कीजिए। यहाँ पर देखा है तेईस डब्लू बत्तीस चौबीस बी बयालीस, तो कुछ नहीं करना, सिंपल देखिए तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, आगे आप लोग को स्टेप पढ़ने की जरूरत ही नहीं, शॉर्टकट में लगाइए, आप लोग का सीधे आंसर आ जाएगा पच्चीस you fifty to. Nineteen के बाद देखते हैं यहाँ पर आप लोग का अगला क्वेश्चन। यहाँ पर <clears throat> sorry गला खराब होने की वजह से थोड़ा सा आवाज़ में प्रॉब्लम लग रही होगी आप लोग को। <clears throat> चलिए दोस्तों 19 क्वेश्चन के बाद चलते हैं सीधे 25 नंबर पर। तो आइए देखते हैं यहाँ पर क्या दिया गया आप लोग को। हाँ तो यहाँ पर आपको दिया गया, दिए गए प्रश्न को पढ़िए, निर्णय कीजिए और नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन पर्याप्त है ये आपको बताना है। जैसे कि दिया गया है डी जो है वो एल और सी और एल एक पंक्ति में खड़े हुए, डी है सी है और एल है, तीन लोग जो है ये एक पंक्ति में खड़े हुए, बीच में कौन खड़ा है ये आपको निकालना है। अब आपको ये पता है कि डी सी के दाईं ओर खड़ा है, सी एल के दाईं ओर खड़ा है। जब तक आप लोग को ये दोनों बातें पता नहीं होंगी तब तक आप लोग नहीं निकाल सकते दोस्तों कि कौन सा कौन सा व्यक्ति बीच में खड़ा। अब आपको ये तो पता है कि डी है, सी है और ये एल है, ये एक लाइन में खड़े हुए हैं, ठीक है, एक लाइन है सीधी, इसमें ये व्यक्ति जो है खड़े हुए हैं। अब आपको बता दें कि डी जो है वो सी के दाईं ओर खड़ा है, ये आप लोग इसके देखिए जो डी है वो सी के दाईं ओर खड़ा है। अब सी के देखिए जो राइट साइड में हो गया, और एल के दाईं ओर कौन खड़ा है, एल के दाईं ओर सी खड़ा है। ये भी आपको पता होना चाहिए कि एल के भी राइट साइड में आप लोग का जो है वो कौन है, सी है। तो जब तक दोनों स्टेप पता नहीं होंगे जब तक हम लोग नहीं बता सकते बीच में कौन है। फिलहाल आप लोग समझ गए बीच में आप लोग का सी है, लेकिन आप लोगों से ये नहीं पूछा जा रहा है, आपसे ये पूछा जा रहा है कि इस आंसर को निकालने के लिए आप लोगों को कितने स्टेप की जरूरत पड़ेगी, केवल पहले की पड़ेगी, केवल दूसरे की पड़ेगी या फिर दोनों की पड़ेगी। तो दोनों की आवश्यकता होगी, अन्यथा हम इस केस में हम नहीं बता सकते कि बीच में कौन खड़ा है जब तक हमें दोनों केस मालूम नहीं होंगे। तो इसके अकॉर्डिंग आप लोग का आंसर आ जाएगा कथन फर्स्ट और कथन सेकंड दोनों ही पर्याप्त हैं। क्लियर हो गई इतनी बात। तो क्वेश्चन नंबर यह था आप लोग का ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव के बाद सीधे अगला क्वेश्चन आप लोग का आता है अगला ट्वेंटी एट नंबर पर। तो यहाँ पर देखिए एक विशेष कोड में मेनू को जो है यहाँ पर एस के टी एस लिखा जाता है, तो लाइवल को किस रूप में लिखा जाएगा आपको ये बताना है। देखिए मैं आपको बताऊँ सबसे अच्छा पहचान आपकी ये है, जैसे कि देखिए एल और एल आप लोग का यहाँ पर दो बार दिया गया, आपको तो कुछ पढ़ने की जरूरत, समझने की जरूरत नहीं। देखिए एल यहाँ पर भी, एल आपका यहाँ पर भी है, तो इन दोनों के लिए जो कोडिंग यूज़ होगी वो एक ही होगी। अगर जैसे कि एल के लिए मान लिया ए यूज़ होता है, बी यूज़ होता है, तो जो भी आएगा वो यहाँ पर भी रिपीट होगा, क्योंकि यहाँ पर एल एल लिखा है तो यहाँ पर भी आप लोग का रिपीट होना चाहिए। तो रिपीट आप लोग का एक ही जगह और देख पा रहे होंगे आप लोग, यहाँ पर आप लोग का आर है और यहाँ पर भी आप लोग का आर है। अगला देखिए पहचान, यहाँ पर देखिए ई है, मीनू में आप लोग का ई है और ई के लिए क्या यूज़ हो रहा है, के यूज़ हो रहा है। तो लाइबल में भी आप लोग का ई है तो यहाँ पर भी ई के लिए के यूज़ हो रहा है, तो बस इसीलिए आप लोग का आंसर ये थर्ड वाला होगा। आगे आप लोग को लॉजिक निकालने की जरूरत नहीं, क्योंकि लॉजिक आप लोग जितने ज़्यादा ढूंढेंगे टाइम उतना ही ज़्यादा लगेगा। कम टाइम में कुछ लॉजिक सर्च करके क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे तो क्वेश्चन भी लग जाएगा और टाइम भी बच जाएगा, जो आगे आगे जो क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करेंगे उनके लिए भी टाइम मिल जाएगा आपको। अब 28 के बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर आता है सीधे 30 नंबर पर। देखिए क्या दिया गया, एक सीरीज दे रखी है, इसमें अगला अक्षर याद करना है, जैसे कि F G D E B C Z. अब क्या आएगा आपको बता बताना है। तो देखिए पहले देखिए क्या है, डी ई, उसके बाद एफ जी। पहले दोस्तों क्या हुआ, डी ई, उसके बाद यहाँ पर और एफ जी चला। तो इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर क्या आएगा, जेड, जेड के बाद क्या आएगा, ए, उसके बाद दोस्तों बी सी। समझते रहिएगा, इसलिए आप लोग का यहाँ पर आंसर आएगा ए, बस। अब थर्टी के बाद अगला क्वेश्चन थर्टी वन नंबर पर है। अब देखिए यदि एट द रेट का अर्थ प्लस है, यहाँ पर डिवाइड का अर्थ माइनस है, इसका अर्थ मल्टीप्लाई है और मल्टीप्लाई का अर्थ जो है डिवाइड है, तब इसका मान ज्ञात करना है। तो बस कुछ नहीं करना, देखिए क्वेश्चन को लगाना सबसे पहले चेक कीजिए, क्योंकि आपको पता है बोर्ड मास जो नियम पड़ा होगा, बोर्ड मास नियम, सबसे पहले दोस्तों क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, उसके बाद मल्टीप्लाई करते हैं, फिर एडिशन, फिर सब्सट्रैक्शन। तो सबसे पहले डिवाइड करना है, डिवाइड की जगह पर दोस्तों क्या साइन लगा होगा, ये साइन लगा है, तो बस यही साइन सर्च कीजिए, इनको डिवाइड करना। अब देखिए ये साइन यहाँ लगा है, तो बहत्तर और आठ को डिवाइड करेंगे तो आप लोग का क्या जाएगा, आठ नहीं बहत्तर, नौ आ जाएगा। उसके बाद देखिए डॉलर का अर्थ मल्टीप्लाई है, क्योंकि हम मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई इसको करेंगे तो आप लोग का क्या आ जाएगा, अगर आप लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आप लोग का बीस आ जाएगा। अब आपका यहाँ पर बचा परसेंटेज, परसेंटेज की जगह दोस्तों क्या आप लोग का माइनस है, ये माइनस लगा दिया, और एट द रेट की जगह प्लस है तो यहाँ पर हमने प्लस लगा दिया, बीस ही लिख दिया। तो ये बीस और बीस चालीस होगा, चालीस में से नौ घटाएंगे तो आप लोग का आ जाएगा इकतीस, यानी कि ऑप्शन ए वाला जो है आप लोग का करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट वाला जो है ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखिए, नीचे दी गई आकृतियों में असंगत आकृति चुनिए। तो देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपका ये भी पी है, पी है, पी है, लेकिन एक्स ये अलग है, तो इसलिए आप लोग का ये होगा। इसी टाइप का एक और क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों के लिए है। यहाँ पर देखिए जैसे कि ये पी इस तरीके उल्टा बना, ये सीधा पी बना, ये नीचे के लिए पी बन गया, सब जगह पी ही है, लेकिन ई आप लोग का अलग है, इसलिए आप लोग का डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसमें तो कुछ था ही नहीं। इसके बाद अब आते हैं सीधे फोर्टी वन नंबर पर। अब मुझे आप लोग बताइए कौन सी आकृति जो है बिल्कुल दिए गए चित्र के निकटतम सदृश है, कौन सा सेम फिगर बना है, जस्ट नीचे ए में है, बी, सी या फिर डी। तो दोस्तों मैं आपको बता, देखिए यहाँ पर एक ये इससे जुड़ा हुआ, इससे जुड़ा हुआ, बाकी आप लोग के सब अलग है। देखिए यहाँ पर सिर्फ आपका एक ही स्टेप जुड़ा है, यहाँ पर भी आपका एक ही जुड़ा है, यहाँ पर एक दो तीन जुड़े हैं, यहाँ पर लेकिन आपके दो स्टेप जुड़े हुए हैं, इसलिए इसका दोस्तों राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर आप लोग का डी वाला आएगा। तो D is the right answer.
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं सीधे। यहाँ पर दिया गया आप लोग को 45 नंबर पर, और यहाँ पर देख पा रहे हैं क्या दिया गया है। इस कथन में जो है आप लोग को दिया गया क्वेश्चन एक दे रखा है, कथन के यहाँ पर बाद में दो निष्कर्ष निकाले गए हैं। तो कथन पढ़ते हैं, उसके आधार पर बताते हैं क्या निष्कर्ष सही है। देखिए, हाल ही में भारत बनाम श्रीलंका वनडे क्रिकेट मैच में एक टीम ने जो है 200 रन बनाए, इनमें से 160 रन जो है वो स्पिनरों के द्वारा बनाए गए थे। अब पहला निष्कर्ष, टीम में 80% स्पिनर होते हैं, सलामी बल्लेबाज जो थे एक स्पिनर थे। अब देखिए, सलामी बल्लेबाज एक स्पिनर थे, कहीं पर कथन में इनकी चर्चा हुई है क्या? आप लोग बताइए, नहीं हुई है बिल्कुल। कहीं पर यहाँ पर इनका सलामी, यहाँ पर सलामी बज्जे जो है बल्लेबाज का नाम यहाँ पर आया नहीं आया। अब देखते हैं क्या 80% स्पिनर हैं। देखिए, आपको ये पता है कि टीम ने कितने रन बनाए, टोटल 200 रन जो है टीम ने बनाया और 160 इसमें से स्पिनर के ही हैं। 200 में से 160 जो स्पिनर के ही हैं, 200 में से परसेंटेज बदलने के लिए दोस्तों 100 से करेंगे डिवाइड, 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा, आप लोग का यहाँ पर क्या आ जाएगा, 2 से करेंगे टू एट ज़ा सिक्सटीन, आप लोग का 80 आ गया। अब 200 में से 160 जो रन है वो स्पिनरों ने बनाए हैं, तो टीम में कितने हैं, टीम में 80% स्पिनर है। इस जो ये टीम जो है जिसने खेला है इसमें 80% स्पिनर है। तो फिलहाल लेकिन यहाँ पर इसका ऑप्शन जो दिया गया ना तो निष्कर्ष फर्स्ट दे रखा है ना तो निष्कर्ष सेकंड दे रखा है, जबकि आप लोग दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि 160 रन जो है वो स्पिनरों के द्वारा बनाए गए थे। तो यहाँ पर टीम में 80% स्पिनर होते हैं। हाँ, बस आप लोग ये समझ सकते हैं कि टीम, ये जो बात हो रही है कि टीम में 80% स्पिनर है या होते हैं, अगर यहाँ पर होता टीम में 80% स्पिनर हैं तो ये तो बात सही होती है, लेकिन होते हैं तो ये बात गलत है। ज़रूरी नहीं कि कोई भी टीम होगी उसमें आप लोग 80% स्पिनर होंगे या फिर नहीं होंगे। तो अभी की इस क्लास में तो दोस्तों फिलहाल इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। ये दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, और यदि कोई भी क्वेश्चन अगर आपको क्लियर ना हुआ ना हुआ करे तो भी आप लोग बता दिया बता दिया कीजिए। और जैसे कि अगर आप लोग के पास भी कोई अगर प्रीवियस ईयर का पेपर है तो आप लोग जो है सेंड कर सकते हैं। आज की इस क्लास में इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।